Hello friends, welcome to study news. आज हम इस वीडियो में 28 और 29 जुलाई के एग्ज़ाम रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो सकते हैं उन्हें हम यहाँ सॉल्व करेंगे। So let's start. First question है, भारतीय नौसेना अकादमी आईएनए के कमांडेंट के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? ऑप्शंस हैं vice admiral M A Hampiholi, vice admiral Ashok Kumar, vice admiral Ajit Kumar या वाइस एडमिरल अतुल कुमार जैन। तो भारतीय नौसेना अकादमी के कमांडेंट के रूप में vice admiral M A Hampiholi ने पद संभाला है। तो इसमें उत्तर ऑप्शन ए सही है। इससे पहले इन्होंने नौसेना मुख्यालय में महानिदेशक नौसेना संचालन के रूप में काम किया है। इसमें ये जो वाइस एडमिरल अजीत कुमार हैं, ये flag officer commanding in chief हैं वेस्टर्न नेवल कमांड के, और vice admiral Atul Kumar Jain flag officer commanding in chief है ईस्टर्न नेवल कमांड के। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिचमे मेचिची किस देश के राष्ट्रपति बने हैं? ऑप्शंस हैं गैबोन, ट्यूनीशिया, सूरीनाम या मलावी। तो हिचमे मेचिची ट्यूनीशिया के राष्ट्रपति बने हैं। तो इसमें उत्तर ऑप्शन बी ट्यूनीशिया सही है। ट्यूनीशिया देश अफ्रीका कॉन्टिनेंट के नॉर्दर्न पार्ट में है, जिसकी राजधानी ट्यूनिस है। ये भूमध्य सागर के किनारे स्थित है। इसके पूर्व में लीबिया और पश्चिम में अल्जीरिया देश है। इस देश की लगभग 45% ज़मीन सहारा रेगिस्तान में है। ट्यूनीशिया के राष्ट्रपति कैस सईद हैं। इसमें और ऑप्शंस के बारे में बात करें तो गेबोन की हाल ही में प्रधानमंत्री बनी थी ओशुका रेपोंडा, जो गेबोन की पहली महिला प्रधानमंत्री थी। और हाल ही में सूरीनाम के प्रेसिडेंट बने हैं चंद्रिका प्रसाद संतोखी, और हाल ही में मलावी के राष्ट्रपति बने हैं Lazarus McCarthy Chakwera. Next question है, विश्व प्रकृति संरक्षण दिवस कब मनाया जाता है? ऑप्शंस हैं 25 जुलाई, 26 जुलाई, 27 जुलाई या 28 जुलाई। तो 28 जुलाई को विश्व प्रकृति संरक्षण दिवस मनाया जाता है। तो इसमें ऑप्शन डी 28 जुलाई सही है। इस दिन को वैश्विक स्तर पर प्राकृतिक संसाधनों की रक्षा के लिए और जागरूकता फैलाने के लिए मनाया जाता है, क्योंकि हमारी पृथ्वी पर सीमित संसाधन हैं जिन्हें हमें पृथ्वी पर संतुलन बनाए रखने के लिए कुशलता से उपयोग करने की आवश्यकता है। और आज ही के दिन 28 जुलाई को वर्ल्ड हेपेटाइटिस डे भी मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व का सबसे बड़ा सौर ऊर्जा संयंत्र किस देश ने विकसित किया है? ऑप्शंस हैं इंडिया, यूएसए, रसिया या यूएई। तो फ्रांस की ईडीएफ और जिंको पावर की साझेदारी में Abu Dhabi national energy company टका और मसर के नेतृत्व में अबू धाबी में दुनिया का सबसे बड़ा सौर ऊर्जा संयंत्र विकसित किया जा रहा है। तो इसमें उत्तर ऑप्शन डी यूएई सही है।
इसकी क्षमता दो गीगावाट की होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में हमारे देश के किस केंद्रीय मंत्री ने एससीओ का प्रतिनिधित्व किया है? ऑप्शंस हैं एस जयशंकर, डॉक्टर हर्षवर्धन, राजनाथ सिंह या अजीत डोभाल। तो केंद्रीय स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन जी ने 24 जुलाई 2020 को निर्वाण भवन में शंघाई सहयोग संगठन या एससीओ के स्वास्थ्य मंत्री की डिजिटल बैठक में डिजिटल रूप से भाग लिया। इस बैठक की अध्यक्षता रूसी संघ के स्वास्थ्य मंत्री मिखाइल मुराश्को ने की। एससीओ की बात करें तो एससीओ का full form Shanghai corporation organisation है। इसकी स्थापना 2001 में चीन में हुई थी। वर्तमान में इसके महासचिव व्लादिमीर नोरोव हैं और इसका मुख्यालय बीजिंग, चीन में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश ने हाई रेजोल्यूशन मैपिंग सैटेलाइट को लॉन्च किया है? ऑप्शंस हैं अमेरिका, रूस, चीन या जापान। तो चीन ने ताइवान उपग्रह प्रक्षेपण केंद्र से इस हाई रेजोल्यूशन मैपिंग सैटेलाइट को अंतरिक्ष में भेजा, जिसका नाम जाइवान थ्री है। इस सैटेलाइट के साथ चीन ने दो और सैटेलाइट भी भेजे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व बाघ दिवस कब मनाया जाता है? ऑप्शंस हैं 26 जुलाई, 27 जुलाई, 28 जुलाई या 29 जुलाई। तो हर साल विश्व बाघ दिवस 29 जुलाई को मनाया जाता है। तो इसमें उत्तर ऑप्शन डी 29 जुलाई सही है। ये दिवस बाघों के संरक्षण और उनकी संख्या में वृद्धि करने के लिए मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत ने किस देश को 10 ब्रॉड गेज डीजल इंजन सौंपे हैं? ऑप्शंस हैं म्यांमार, बांग्लादेश, पाकिस्तान या नेपाल। तो भारत ने बांग्लादेश को 10 ब्रॉड गेज डीजल इंजन सौंपे हैं। तो इसमें उत्तर ऑप्शन बी बांग्लादेश सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में मध्य प्रदेश के राज्यपाल के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? ऑप्शंस हैं बी डी मिश्रा, आनंदीबेन पटेल, जगदीश मुखी या फगू चौहान। तो मध्य प्रदेश के राज्यपाल के रूप में आनंदीबेन पटेल को नियुक्त किया गया है। तो इसमें उत्तर ऑप्शन बी आनंदीबेन पटेल सही है। आनंदीबेन पटेल एक भारतीय राजनीतिज्ञ और ये उत्तर प्रदेश की राज्यपाल भी रह चुकी हैं। मध्य प्रदेश के इससे पहले लालजी टंडन राज्यपाल थे, जिनका हाल ही में निधन हो गया था। आनंदीबेन पटेल गुजरात की पहली महिला मुख्यमंत्री भी रह चुकी हैं। इसमें और ऑप्शंस के बारे में बात करें तो बी डी मिश्रा अरुणाचल प्रदेश के गवर्नर हैं, जगदीश मुखी असम के गवर्नर हैं और फागू चौहान बिहार के गवर्नर हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, the India way strategies for an uncertain world के लेखक कौन है? ऑप्शंस हैं एस जयशंकर, डॉक्टर हर्षवर्धन, राजनाथ सिंह या अजीत डोभाल। तो हमारे विदेश मंत्री एस जयशंकर जी ने the India way strategies for an uncertain world पुस्तक लिखी है। तो इसमें उत्तर ऑप्शन ए एस जयशंकर सही है। सो, ये थे आज के important questions. Thanks for watching this video. Good day.